मैं मुंबई में रहता हूँ या फिर मैं मुंबई में रहती हूँ तो उसे इंग्लिश में बोलेंगे I live in मुंबई अगर मैं एक बार repeat कर रही हूँ या कोई sentence को दो बार repeat कर रही हूँ तो उसके साथ-साथ आप भी मेरे साथ repeat करते जाए ठीक है अगर किसी sentence को दो बार repeat करना है तो दो बार repeat कीजिए पहले ध्यान से सुननीजी ठीक है उसके बाद repeat कीजिए मेरी किताबे टेबल पर है मेरी किताबे टेबल पर है My books are on the table My books are on the table मेरी किताबे मेरे कम्रे में हैं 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 वह बस स्टॉप पर है वह बस स्टॉप पर है He is at the bus stop He is at the bus stop हम कुरसी पर बैठे हैं We are sitting on the chair राहूल अपने कमरे में है राहूल अपने कमरे में है राहूल अपने कमरे में है मतलब राहूल अभी काम पर है यह कोश्चन है क्या आगया तो इसलिए आप इसमें इस यॉर ब्रादर रियूज करेंगे क्या आपका भाई अभी काम पर है इस यॉर ब्रादर अभी काम पर है क्या आपका भाई अभी काम पर है मैं इस समय घर पर नहीं हूँ मे रा जन्म 1998 में हुआ था मेरा जन्म एक गाउ में हुआ था मेरा जन्म एक गाउ में हुआ था मेरे गाउ में कोई स्कूल नहीं था मेरे गाउ में कोई स्कूल नहीं था मेरे गाउ में अस्पताल भी नहीं था Even hospital was not there in my village. Thank you so much for watching. If you like this video, please like, share and subscribe.